त्योहारों पे बहुत सारी मिठाइयाँ बनती है, जैसे बालूशाही, गुलाब जामुन। तो आज मैं आपके लिए ले करके आई हूँ चन्द्रकला मिठाई की रेसिपी, बहुत ही ज़बरदस्त और बहुत ही डिलीशियस। तो मैं इस तरीके से आपको बताऊंगी कि आप घर पर बहुत ही आसान तरीके से बिल्कुल हलवाइयों की तरह इस मिठाई को बना करके तैयार कर सकते हैं। तो चलिए बिना देरी करते हुए हम इस सुपर टेस्टी डिलीशियस chandrakala की रेसिपी को शुरू करते हैं।
चन्द्रकला मिठाई बनाने के लिए यहाँ पे मैंने एक बर्तन में दो कप मैदा लिया है। साथ में यहाँ पे हमने दो चुटकी बेकिंग सोडा लिया है। हमें ना ज़्यादा नहीं डालना, बस दो चुटकी ही इसमें ऐड करना है। दोनों चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स करेंगे। साथ में यहाँ पे हमने टू टेबल स्पून घी इसमें ऐड किया है। घी डालने के बाद हम इसे अच्छी तरीके से मैदे में मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और ये आप देख सकते हैं हमने इसे मैदे में ना अच्छी तरीके से मिक्स कर दिया। ये अगर मुट्ठी बंध रही है ना तो समझिए ये डो के लिए बिल्कुल भी परफेक्ट है। अब हम क्या करेंगे ना, इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल करके इसका सख्त डो तैयार करेंगे। जैसे आप पूड़ियों के लिए तैयार करते हैं ना, बस उसी तरीके का डो हमें तैयार करके ले लेना है। और ये आप देख सकते हैं डो हमने तैयार कर लिया है। अब हम इसे ना ढक करके पंद्रह से बीस मिनट रेस्ट पे रहने देंगे। तब तक एक काम हम और कर लेंगे। गैस पे यहाँ पे हमने एक पैन रखी है, वन टेबल स्पून यहाँ पे हमने घी इसमें ऐड किया है। साथ में यहाँ पे हमने पंद्रह से बीस काजू और पंद्रह से बीस बादाम दोनों को बारीक काट करके ले लिया है। साथ में यहाँ पे हमने किशमिश भी ले ली है आठ से दस, जिसे हमने टुकड़ों में काट करके ले लिया है। काजू और बादाम को हम रोस्ट करेंगे, किशमिश को रोस्ट नहीं करेंगे। अब यहाँ पे हमने दो सौ ग्राम मावा लिया है, ये मार्केट का मावा है। इसे अब हम लो टू मीडियम फ्लेम पे इसे भी हम काजू और बादाम के साथ रोस्ट कर लेंगे। जैसे जैसे ये गर्म होगी ना, वैसे वैसे इसमें मॉइस्चर रिलीज़ होगी। अब ये आप देख सकते हैं दो से तीन मिनट ही हमने इसे भुना और इसमें से मॉइस्चर रिलीज हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड करेंगे किशमिश और हाफ टी स्पून हरी इलायची का पाउडर। दोनों चीज़ों को डालने के बाद अच्छे से मिक्स करते हुए दो से तीन मिनट इसे भी भून लेंगे। गैस के फ्लेम को ऑफ कर देंगे और इसे ना बिल्कुल ही हम ठंडा कर लेंगे। और ये आप देख सकते हैं मावा जो है ना बिल्कुल अच्छी तरीके से ठंडी हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे टू टेबल स्पून पिसी हुई चीनी।
चीनी डालने के बाद इसे हम मावे में ना अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। चन्द्रकला के लिए स्टफिंग हमारी रेडी हो चुकी है। इसे अब साइड करते हैं। चलते हैं चाशनी की तैयारी कर लेते हैं। गैस पे यहाँ पे हमने एक बर्तन में एक कप चीनी ली है, साथ में वहाँ यहाँ पे हमने आधी कप पानी ली है। जैसे हमने जिस कप के नाप से चीनी ली है ना, उसी कप के नाप से आधी कप हमने इसमें पानी ऐड किया है। कुछ धागे हमने केसर की ऐड की है। साथ में यहाँ पे हमने थोड़ी सी ऑरेंज रेड फूड कलर इसमें ऐड किया है। चलाते हुए इसे भी हम मिक्स करते जाएंगे। इस प्रोसेस को करने में आपको सात से आठ मिनट का समय लग जाएगा। चाशनी को हम चेक करेंगे। इसकी चाशनी हमें चिपचिपी चाहिए, जैसे आप ऑयल को छूते हो ना, बस उसी तरीके की हमें चाशनी चाहिए। कुछ बूंदें यहाँ पे हमने नींबू की ऐड की है ताकि चाशनी जमे ना। चाशनी हमारी रेडी है, इसे आप साइड करते हैं। चन्द्रकला के लिए जो हमने डो तैयार किया है उसे अब हम चेक करेंगे। वापस से हम इसे एक बार चिकना कर लेंगे। अब हम क्या करेंगे ना, इससे छोटी-छोटी लोई काट करके ले लेंगे। और ये लीजिए, सारी लोई हमने काट के तैयार कर ली है। अब हम इसे एक लोई लेकर के हथेलियों के बीच में रखते हुए पेड़े का शेप दे देंगे। सारे पेड़े हम इसी तरीके से पहले बना के तैयार कर लेंगे। इससे ना चन्द्रकला मिठाई बनाने में आसानी रहेगी। अब एक पेड़े लेकर के हम पूड़ी की तरह इसे बेल करके तैयार कर लेंगे। आप चाहे तो बड़ी सी रोटी बना करके और इसे किसी ढक्कन की हेल्प से पूड़ी की तरह काट के तैयार कर सकते हैं। मैं यहाँ पे छोटी-छोटी पूड़ियाँ बना के पहले तैयार कर रही हूँ। अब हम क्या करेंगे ना, इसके ऊपर ना स्टफिंग डाल देंगे। जो जो हमने मावा की स्टफिंग बनाई थी ना, इसके ऊपर डाल देंगे। जितना आपको लगे उतना ही आप इसमें ऐड करें, ओवर ना करें। स्टफिंग हमने डाल दी है। अब हम क्या करेंगे ना, चारों साइड से ना पानी इस तरीके से लगा देंगे। इस तरीके से लगाने से क्या होगा ना कि वो जो दूसरी पूड़ी है ना, जब हम डालेंगे ना तो ईज़िली वो चिपक जाएगी। ये देखिए, इस तरीके से आप इसे इस तरीके से डालते हुए, प्रेस करते हुए इसे आप चिपका दें। और ये आप देख सकते हैं हमने इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ से चिपका दिया है। ये देखिए, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी इस मिठाई को बनाने में। अब हम क्या करेंगे ना, इसे इस तरीके से फोल्ड करेंगे। पहले इस तरीके से फोल्ड करें, फिर चुटकी से इसे दबाएं, फिर से इसे आप फोल्ड करें, फिर से चुटकी से दबाएं और फोल्ड करें, चुटकी से दबाएं और फोल्ड करें।
इस प्रोसेस को आपको एंड तक आपको करके तैयार कर लेना। इससे ना बहुत ही अच्छी डिज़ाइन निकल के आएगी। ये देखिए इस तरीके से फोल्ड करते जाएं, चुटकी से दबाते जाएं, फोल्ड करते जाएं और चुटकी से दबाते जाएं। ये आप देख सकते हैं हमने chandrakala की जो डिज़ाइन है ना कितनी ईज़िली बना करके तैयार की है, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। और ये लीजिए हमने डिज़ाइन दे दी है। ये देखिए इसी तरीके से ना हम सारी chandrakala की डिज़ाइन बना करके तैयार कर लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। गैस पे यहाँ पे हमने तेल गर्म होने दे दी है। एक एक करके ना हम chandrakala मिठाई को इसमें डाल देंगे। ये देखिए तेल जो गर्म होनी चाहिए ना, ज़्यादा गर्म नहीं होनी चाहिए। जैसे आप समोसे को तलते हैं ना, बस उसी तरीके का तेल इसमें भी गर्म हमें चाहिए। अगर ज़्यादा गर्म आप करके रखेंगे ना तो chandrakala मिठाई में ना बबल्स आने लगेगी और वो फटने लगेगी, बिल्कुल भी अच्छी मिठाई बन के तैयार नहीं होगी। ये देखिए उलट पलट करते हुए इसे आप तल लें। और ये लीजिए chandrakala मिठाई जो है ना अच्छी तरीके से हमने तल के तैयार कर ली है। अब हम इसे ना निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं तलना है। ये देखिए बहुत ही अच्छी तल के तैयार हुई है। अब हमने जो चाशनी बना के तैयार की हुई थी ना, उसमें हम सारी chandrakala को डाल देंगे। ये देखिए उसके बाद ना हम इसे चाशनी में आठ से दस मिनट हम इसमें रहने देंगे। चाशनी जो होनी चाहिए ना हल्की सी गर्म होनी चाहिए, तभी ये मिठाई चाशनी को एब्जॉर्ब करेगी। बची हुई जो chandrakala है उसी तरीके से हम उसे भी तल लेंगे। उलट पलट करते हुए इसे भी हम तल के तैयार कर लेंगे। और ये लीजिए दूसरे बैच के chandrakala भी तैयार हो चुकी है, इसे भी अब हम निकाल लेंगे। उसके बाद इसे भी हम गर्मा गर्म चाशनी में डाल देंगे। ये देखिए इसे भी हम आठ से दस मिनट रहने देंगे। अब चलते हैं सर्व करने की प्रोसेस पे। और ये लीजिए आठ से दस मिनट हो चुकी है। और ये लीजिए सुपर टेस्टी chandrakala मिठाई बन के बिल्कुल तैयार है। एक बार आप इस तरीके से ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और बहुत ही डिलीशियस लगती है, मैं क्या ही बताऊँ। इस तरीके से बनाएंगे ना तो घर वाले बहुत ही खुश हो जाएंगे। किसी को आप अगर इस तरीके से बना करके खिला दिए ना तो सभी तारीफ़ें करते हुए थकेंगे नहीं। अब इसके ऊपर ना पिस्ता डाल देते हैं ताकि देखने में ये बिल्कुल ही मार्केट की तरह ये लगे और टेस्ट में बहुत ही अच्छी है। मैं क्या ही बताऊं, मैं बार-बार आपको बोल रही हूँ कि ये बहुत ही अच्छी है, बिल्कुल हलवाइयों की तरह ये बनके तैयार हुई है। एक बार आप मेरे इस तरीके से चन्द्रकला मिठाई ज़रूर से बना करके ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर मेरी रेसिपी आपको पसंद आती हो तो मेरे वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे आप ज़रूर से क्लिक करें। ज़्यादा से ज़्यादा आप इस रेसिपी को शेयर करें और अभी तक जिसने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी से आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अब मैं आपको ना इस मिठाई को काट करके भी दिखा देती हूँ कि ये अंदर से कितनी जूसी बनी है और कितनी डिलीशियस ये बनके तैयार हुई है। ये देखिए, ये देखिए, बहुत ही जूसी बनके तैयार हुई है। एक बार आप मेरे इस तरीके से ज़रूर बना करके ट्राई कर सकते हैं। तो बहुत जल्द आपसे मैं मिलती हूँ नई रेसिपी के साथ। Thank you.